दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे आपने एम एस Excel पर कोई डाटा टाइप किया, उसमें सैकड़ों नाम टाइप हैं। अब जब इसका प्रिंट निकालने का नंबर आया या फिर किसी ने कह दिया कि रेस्पेक्ट करना सीखो, जितने भी नाम टाइप किए हो उन सभी नामों के आगे मिस्टर या श्री ज़रूर लगा दिया करो। आपको इन सभी नामों के आगे मिस्टर लगाना पड़ेगा। तो ये बात सुनकर आप परेशान हो जाते हैं कि अब इतने सारे नाम टाइप हैं और इनमें अलग-अलग मिस्टर फिर से टाइप करना ये बहुत ही मुश्किल है और बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आ गए हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, इसलिए इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो पर बने रहिए ताकि आप भी कुछ नया सीख जाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
And it goes. Yes, I'm the real shady. All you the slim shady, but just get my titties. I want the real slim shady. Please stand up. Please stand up.
Hello दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं skillknowledge. दोस्तों एक बात याद रखिए, कंप्यूटर से रिलेटेड जैसे M S Word, M S Excel, PowerPoint, Corel Draw, English typing, Photoshop, Tally, H T M L, Java track, networking, internet पर वर्क, ये सब चीज़ सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों बिना टाइम लिए चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे सामने ये कुछ नाम टाइप हैं। अब आपके बॉस ने अचानक से कह दिया कि इन सारे नाम के आगे हमें मिस्टर चाहिए वरना ये सब बेकार। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा एक फार्मूले का यूज़ करना है। देखिए जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि सभी फार्मूलों में इक्वल टू का सिंबल लगता है। तो चलिए भैया हम इक्वल टू का सिंबल लगा लेते हैं। ओके, इसके बाद आपको इन्वर्टेड कामा लगा देना है। दोस्तों इन्वर्टेड कामा में आपको वो वर्ड टाइप करना है जो आप सभी नामों के आगे ऐड करना चाहते हैं। ठीक, तो हमें सभी नामों के आगे मिस्टर लगाना है। तो दोस्तों मिस्टर को शॉर्ट में एम आर लिखते हैं ना, फिर थोड़ा सा स्पेस कर देना है क्योंकि ये जो नाम है अगर हम स्पेस नहीं देंगे तो ये मिस्टर और नाम एक ही में बिल्कुल टच हो जाएगा। ओके, इसीलिए थोड़ा सा स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद इन्वर्टेड कॉमा को क्लोज कर देना है। यहाँ तक आप बहुत आसानी से समझ गए होंगे। अब आपको करना यह है कि कीबोर्ड से शिफ्ट के साथ सेवन बटन को प्रेस करना है। ओके, मतलब एंड के सिंबल को लगा देना है जैसा कि आप देख रहे हैं। अब इसके बाद आपको ये कुलदीप वाली सेल को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद सिंपली इंटर को प्रेस कर देना है।
तो आप देख सकते हैं कि अब ये हमारा एक नाम कंप्लीट हो चुका है, मतलब कुलदीप के नाम के आगे मिस्टर लग चुका है। दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि अभी हम आपको एक ऐसी चीज़ बताएंगे जो 100% गारंटी के साथ यूट्यूब पर आपको नहीं मिल सकती। तो हाँ देखिए, अब सारे नाम के आगे मिस्टर लगाने के लिए दो रास्ते हैं, जिसमें से नंबर वन, आप यहाँ पर कर्सर लाइए और इसको पकड़कर नीचे की तरफ ट्रैक करिए। तो जितने भी नाम होंगे, चाहे 1000 हो या 2000, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जितने भी नाम होंगे उन सब में एक बार में मिस्टर लग जाएगा। अगली ट्रिक नंबर टू, आप पहले वाले नाम को कॉपी कर लीजिए और लास्ट तक सिलेक्ट करके पेस्ट कर दीजिए, तब भी आपका ये काम पूरा हो जाएगा। ये हो गया दूसरा रास्ता। ओके दोस्तों, अब एक बात बताइए, अगर ये सारे नाम हिंदी में होते तो कैसे करेंगे? क्योंकि हिंदी में सभी नाम के आगे श्री लगता है, और अगर आप Excel User हैं तो जानते होंगे कि Excel में जहां पर हिंदी टाइपिंग होती है वहां पर फार्मूला यूज़ नहीं हो सकता। तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। तो चलिए हम आपको वो भी बता देते हैं। जैसे देखिए, हमारे पास ये कुछ नाम हैं जो हिंदी में टाइप हैं। अब आपको इसके साइड वाली सेल पर अपना कर्सर रखना है और जैसा कि अभी हमने बताया था सेम वैसे ही फार्मूला लगाना है। देखिए, पहले बराबर का निशान लगाना है और फिर डबल कोट्स लगाना है और आपको हिंदी में श्री टाइप करना है, जैसा कि हमने हिंदी में श्री टाइप कर दिया। इसके बाद स्पेस देना है और डबल कोट्स लगा देना है। ओके, इसके बाद शिफ्ट के साथ सेवन को प्रेस करना है, यानी कि एंड का निशान लगाना है। फिर इस नाम को सिलेक्ट कर लेना है और सिंपली इंटर को प्रेस कर देना है। यहाँ तक इतनी बात आप समझ गए होंगे। अब आपको इस नाम को कॉपी करना है और लास्ट तक पेस्ट करना है। फिर आपको सीधे यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको जो भी हिंदी फॉन्ट हो वो लगा लीजिए। ओके, और जो साइज देना हो वो दे दीजिए। इसके बाद इंटर को प्रेस कर देना है। तो ये आप देख सकते हैं कि हिंदी में भी किसी फार्मूले का यूज़ कैसे कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अगली वीडियो में क्या बताएंगे, देखिए अगर कोई एंट्री टाइप है और उसमें कैंडिडेट के नाम अलग हैं और फादर नेम अलग हैं। अब आपको अगर ये नाम और फादर नाम एक साथ में करना है, जैसे ये नाम है फाजिल और फादर नाम है शब्बीर। अब हम चाहते हैं कि ये ऐसे हो जाएं फाजिल सनाफ शब्बीर। ओके तो दोस्तों ये होगी हमारी अगली वीडियो। जाते जाते एक चीज़ और सीख लीजिए, अगर आपने बहुत सारे नाम की लिस्ट टाइप किया।
और वो सारे नाम आपने भूल कर स्मॉल लेटर में टाइप कर दिया। अब अगर वो सारे नामों को कैपिटल लेटर में करना हो, मतलब Upper Case में करना हो, तो क्या करें? तो दोस्तों इसकी भी वीडियो हमने चार मिनट की बनाया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर देखें। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.